ठीक है, ओके, चलो व्हिडिओ एकदा ऑन करून ऑफ करा आणि म्यूट करा सर्वजण. आता म्यूट करा, व्हिडिओ ऑन करून ऑफ करा आणि म्यूट करा, राईट. चलो, मग हार्मोनिक्स अँड ओव्हरटोन्स. अब देखो हार्मोनिक्स और ओव्हरटोन्स क्या रहता है, हार्मोनिक्स और ओव्हरटोन्स क्या रहता है. चलो देखो फटाफट इधर अभी हार्मोनिक्स और ओव्हरटोन्स क्या रहता है. द हार्मोनिक्स मतलब क्या है? चलो वीडियो ऑन ऑफ किया है क्या सब लोगों ने? नहीं किया तो करो. चलो तुम लोग अपना अपना करो, ऑन करो एक बार वीडियो और फिर आएगा तो उसके बाद ऑफ करो. चलो देखो हार्मोनिक्स क्या रहता है, हार्मोनिक्स क्या रहता है? हार्मोनिक्स मतलब integral multiple of fundamental frequency. Harmonics और ओवरटोन में कंफ्यूजन रहता है. तो हार्मोनिक्स मतलब क्या है? Integral multiple of fundamental frequency. ठीक है, अभी देखो उसका क्या मतलब रहता है, उसका क्या मतलब रहता है देखो अभी. तो ये स्ट्रिंग है, मेटालिक स्ट्रिंग है, जैसा गिटार में स्ट्रिंग रहता है, वीणा में स्ट्रिंग रहता है, वैसा एक स्ट्रिंग है ये। और दोनों रिजिड सपोर्ट्स में कनेक्टेड किया है, दोनों रिजिड सपोर्ट्स के बीच में उसको कनेक्ट किया है। और फिर इसको क्या किया मैंने, यहाँ से इसको खींच के ऐसा प्लग करके छोड़ दिया, इसको खींचा और छोड़ दिया, ऐसा प्लग किया टन, इसको ऐसा टन ऐसा छोड़ दिया, तो कुछ तो साउंड प्रोड्यूस करता है। तो डिफरेंट जगह पे प्लग करने के बाद डिफरेंट डिफरेंट साउंड प्रोड्यूस होता है। यहाँ पे प्लग किया, यहाँ पे प्लग किया, यहाँ पे प्लग किया, यहाँ पे प्लग किया, तो अलग-अलग साउंड प्रोड्यूस होता है। तो कितना कितना फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस हुआ, इस वायर में से कौन सा कौन सा फ्रीक्वेंसीज बाहर आता है, तो 50 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी बाहर आता है, 100 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी बाहर आता है, ओके, 150 हर्ट्ज का आता है, फिर 250 हर्ट्ज का आता है, ठीक है, फिर, अ, 300 हर्ट्ज का आता है। इतना फ्रीक्वेंसीज इस वायर से बाहर आता है, मतलब इतना फ्रीक्वेंसीज ये वायर प्रोड्यूस कर सकती है, ठीक है। तो जो भी सबसे छोटा फ्रीक्वेंसी रहता है, जो भी वायर फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस करती है, उनमें सबसे कम जो फ्रीक्वेंसी रहता है, वायर जितना भी फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस करती है उसमें से सबसे कम से कम जो फ्रीक्वेंसी रहता है उसको क्या बोलते हैं, कम से कम फ्रीक्वेंसी को, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, fundamental frequency, that is called fundamental. तो फंडामेंटल कौन सी फ्रीक्वेंसी, ये सबसे छोटी वाली रहती है फंडामेंटल। फंडामेंटल को ही बोलते हैं फर्स्ट हार्मोनिक।
फंडामेंटल को ही बोलते हैं क्या? फर्स्ट हार्मोनिक। अब एक बार फंडामेंटल फिक्स हो गया, एक बार अगर फंडामेंटल फिक्स हो गया तो हार्मोनिक्स एकदम इजी है। फंडामेंटल फिक्स अगर हो गया तो हार्मोनिक्स एकदम इजी है। हार्मोनिक्स क्या रहता है? फंडामेंटल का हर एक मल्टीपल को हार्मोनिक बोलते हैं। इसमें प्रेजेंट है क्या प्रेजेंट नहीं है कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। फंडामेंटल तो प्रेजेंट रहता ही है, फंडा-, फंडामेंटल तो प्रेजेंट रहता ही है। फंडामेंटल का नेक्स्ट इंटीग्रल मल्टीपल को बोलते हैं हार्मोनिक। तो 50 का 2 टाइम्स ये हो गया सेकेंड हार्मोनिक, 50 का 3 टाइम्स ये हो गया थर्ड हार्मोनिक, 50 का 4 टाइम्स यहां पर प्रेजेंट नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। 200 हर्ट्ज, 200 हर्ट्ज क्या हो गया? फोर्थ हार्मोनिक हो गया। यहां पे वायर में से 200 हर्ट्ज प्रोड्यूस नहीं होता, वायर 200 हर्ट्ज प्रोड्यूस नहीं करता, फिर भी वो हार्मोनिक है। फंडामेंटल का मल्टीपल हार्मोनिक रहता ही है। 2 times second harmonic, 3 times third harmonic, 4 times fourth harmonic, ये 5 टाइम्स है तो ये फिफ्थ हार्मोनिक है। ये कितना है? 6 टाइम्स है तो ये है सिक्स्थ हार्मोनिक। तो हार्मोनिक क्लियर। फंडामेंटल का मल्टीपल इंटीजर मल्टीपल, इंटीजर नहीं बोलते उसको, इंटीग्रल बोलते हैं, मतलब इंटीजर वाला मल्टीपल। फंडामेंटल का इंटीग्रल मल्टीपल इज क्या? फंडामेंटल का इंटीग्रल मल्टीपल को हार्मोनिक बोलते हैं। अब ओवरटोन क्या रहता है? जो वायर में से साउंड्स आता है उसको ओवरटोन बोलते हैं, छोड़ के फंडामेंटल। जो वायर में से फ्रीक्वेंसीज बाहर आता है उनको बोलते हैं ओवरटोन एक्सेप्ट फंडामेंटल। फंडामेंटल को ओवरटोन नहीं बोलते। ये वायर में प्रोड्यूस होता है तो इसको ओवरटोन बोलते हैं। तो ये है पहला ओवरटोन, ये है फर्स्ट ओवरटोन। फंडामेंटल छोड़ के जो भी प्रोड्यूस होता है उसको ओवरटोन बोलते हैं। ये पहला ओवरटोन है। इसके बाद बड़ा वाला जो रहता है फ्रीक्वेंसी, ये भी वायर में प्रोड्यूस होता है तो इसको सेकेंड ओवरटोन, इसको थर्ड ओवरटोन, इसको फोर्थ ओवरटोन बोलेंगे। ये सब प्रोड्यूस होता है तो इसको ओवरटोन्स बोलने का, इसको ओवरटोन बोलने का, इसको ओवरटोन बोलने का क्या नहीं, क्यों? क्योंकि ये वाला फ्रीक्वेंसी वायर में प्रोड्यूस ही नहीं होता। तो फंडामेंटल, हार्मोनिक और ओवरटोन डिफरेंस क्लियर क्या? कमेंट करो फटाफट। फंडामेंटल मतलब सबसे कम फ्रीक्वेंसी जो प्रोड्यूस होती है, हार्मोनिक मतलब फंडामेंटल का इंटीग्रल मल्टीपल, फंडामेंटल को फर्स्ट हार्मोनिक बोलते हैं, और ओवरटोन मतलब जो भी प्रोड्यूस होता है वो वाला फ्रीक्वेंसी। सबको क्लियर ना? वेरी गुड। जो भी प्रोड्यूस होता है वो क्या है? ओवरटोन, छोड़ के फंडामेंटल। ओके, तो ये फर्स्ट ओवरटोन है, तो पिक लेना है तो इसका पिक ले लो। ओके, चलो अब उसके बाद क्या है, ऑक्टेव रहता है। ऑक्टेव हायर मतलब double frequency, octave O C T A V E, octave higher मतलब डबल फ्रीक्वेंसी, ऑक्टेव लोअर मतलब हाफ फ्रीक्वेंसी। ठीक है, कल का जो मोटर का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है, सिंपल ही था, बाद में पूछे मुझे बोलता हूं मैं। ठीक है, मोटर वो पंप का कैसे करने का बोलता हूं मैं। ऑक्टेव हायर मतलब डबल फ्रीक्वेंसी, ऑक्टेव लोअर मतलब हाफ फ्रीक्वेंसी, ये भी याद रखो। ठीक है, तो हार्मोनिक फंडामेंटल अब क्लियर सब। चलो तो अभी जाते हैं डायरेक्टली स्ट्रिंग के ऊपर, डायरेक्टली देखते हैं अभी स्ट्रिंग का कैसे कैसे रहता है। स्ट्रिंग का फॉर्मूला और ओपन पाइप का फॉर्मूला सेम रहता है एकदम। जो मेजर मेजर है चैप्टर में वही मैं रिवाइज करता हूँ। छोटा छोटा मैंने जो वीडियो सेंड किया है, रिवीजन का वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया है, पेपर पे नीचे कैमरा ऊपर है, मेरा चेहरा नहीं दिखता उसमें, वो वाले वीडियो देखो, उसमें हर एक डिटेल मैंने कवर किया है। यहाँ पे हम लोग क्या है एकदम इंपॉर्टेंट है उतना ही देखेंगे। तो स्ट्रिंग, फिर पाइप और क्लोज पाइप, इनको मैं अभी कंपेयर करता हूं। ठीक है, तीनों को एक साथ करेंगे, थोड़ा लेटर्स छोटा छोटा हो जाएगा, तो देखो दिखने में थोड़ा डिफिकल्टी हो सकता है, थोड़ा लेटर छोटा छोटा हो जाएगा। मैंने कैमरा आगे भी लिया है थोड़ा, देखो तो देखो यहां पर है स्ट्रिंग, यहां पर है स्ट्रिंग, यहां पर है पाइप, क्लोज्ड पाइप, और यहां पर है ओपन पाइप, यहां पर है ओपन पाइप। ठीक है, चलो अगर अनक्लियर है, दिखता नहीं तो बोलो मुझे, एट ए टाइम में दो कंपेयर करता हूं, लेकिन मेरा, मुझे जितना आइडिया है उसके हिसाब से सब दिखना चाहिए। ओके चलो, तो स्ट्रिंग के लिए क्या फॉर्मूला रहता है? स्ट्रिंग के लिए फ्रीक्वेंसी का क्या फॉर्मूला रहता है? P plus one upon two L into velocity. String के लिए क्या फॉर्मूला रहता है?
N is equal to, यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस हो रहा है वो N is equal to P plus one upon two L into V. लेकिन स्ट्रिंग पे वेव का वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या रहता है? स्ट्रिंग पे वेव का जो वेलोसिटी रहता है उसका क्या फॉर्मूला रहता है? तो उसका फॉर्मूला रहता है root of tension upon mass, root of tension upon mass. ये तो वेलोसिटी का फॉर्मूला रहता है टाइट स्ट्रिंग पे। टेंशन ऑफ द स्ट्रिंग और एम क्या है? मास पर यूनिट लेंथ। एम को क्या लिख सकते हैं हम लोग? मास पर यूनिट लेंथ, ठीक है। मास पर यूनिट लेंथ को क्या लिख सकते हैं? और area, cross sectional area into density of wire, cross sectional area into density of wire, ऐसा भी हम लोग इसको लिख सकते हैं। अब इसका फॉर्मूला और इसका फॉर्मूला क्या रहता है? सेम रहता है। इसका और इसका फॉर्मूला क्या रहता है? सेम रहता है, एग्जैक्टली सेम। तो यहाँ पर भी frequency is equal to P plus one upon two L into velocity. इधर का फॉर्मूला उधर का फॉर्मूला सेम ही रहता है। यहाँ वेलोसिटी के लिए हमने root T by M put किया है। स्ट्रिंग पर, स्ट्रिंग पर वेलोसिटी का फॉर्मूला इतना रहता है। तो पाइप में वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या, फॉर्मूला कुछ वो है ना, पाइप मतलब हवा में वेलोसिटी का formula root of three R T by M वो, लेकिन हम लोग यहाँ पे वो लिखते नहीं। Root of three R T sound का, साउंड का वेलोसिटी है ना, तो साउंड का वेलोसिटी का फॉर्मूला यहाँ पे हम लोग लिखते नहीं, डायरेक्ट भी लिखते हैं, वो लिखा तो भी चलता है, root of three R T, three नहीं sorry gamma, root of gamma R T upon M, या फिर root of gamma P upon rho, तो वो फॉर्मूला इधर चलता है। तो इधर का और इधर का फॉर्मूला सेम है। क्लोज पाइप के लिए क्या फॉर्मूला है? तो क्लोज पाइप के लिए फॉर्मूला ऐसा है, टू पी प्लस वन, हर जगह पे पी पी है, यहाँ पे टू पी प्लस वन है, इधर टू एल टू एल है, लेकिन यहाँ पे फोर एल रहता है, और इनटू वेलोसिटी, इनटू वेलोसिटी रहता है, ठीक है, ओके। एम के लिए अभी याद रखो ऐसा ए इंटू रो, या फिर इधर लिखो M is equal to A into rho, ठीक है, ओके। अब उसके बाद देखो क्या, अगर फ्रीक्वेंसी पूछा है तो ये वाला फॉर्मूला यूज करने का। पी क्या है, लेकिन पी क्या है, तो पी है ओवरटोन का नंबर, पी क्या है, ओवरटोन का नंबर। तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी चाहिए हमको, अगर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी चाहिए तो पी कितना पुट करने का, जीरो हर एक केस में। तुमको हर एक केस का फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी चाहिए तो पी कितना पुट करने का, जीरो। जीरो ओवरटोन ऐसा कुछ डिफाइन नहीं रहता, लेकिन जीरो ओवरटोन ऐसा फिजिक्स में डिफाइन नहीं रहता, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जीरो वाला ओवरटोन मतलब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। तो बोला है क्वेश्चन में कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकालो, क्वेश्चन में अगर बोला है फाइंड आउट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, तो पी क्या पुट करने का, जीरो।
सेकेंड ओवरटोन वाला फ्रीक्वेंसी निकालो बोला है, सेकेंड ओवरटोन वाला फ्रीक्वेंसी बोला, बोला है तो पी दो पुट करो। Find out frequency of second overtone ऐसा पूछा है तो पी दो पुट करो, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो पुट करो, ठीक है। कभी-कभी पूछते हैं क्या, फोर्थ, फोर्थ हार्मोनिक वाला फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करो बोला है, बोलते हैं, या फिर बोलते हैं फोर्थ मोड ऑफ वाइब्रेशन। पहले ये करते हैं, क्या बोलते हैं, फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो बोलते हैं। तो फोर्थ हार्मोनिक मतलब क्या, ये रहता है हार्मोनिक का नंबर, यहाँ पे हार्मोनिक का नंबर क्या रहता है, ये रहता है, और यहाँ पे हार्मोनिक का नंबर क्या रहता है, ये रहता है, ठीक है ना। तो फोर्थ हार्मोनिक बोला है, फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो ऐसा पूछा है, तो P प्लस वन क्या पुट करने का, ठीक है। यहाँ पर भी फोर्थ हार्मोनिक पूछा है तो क्या करने का, टू पी प्लस वन की जगह पर ही क्या पुट करने का, फोर पुट करने का। टू पी प्लस वन की जगह पर ये फोर पुट किया तो फोर्थ हार्मोनिक निकलता है, लेकिन फोर्थ हार्मोनिक प्रेजेंट नहीं रहता। इसको कैलकुलेट करोगे तो पी का वैल्यू कितना आता है, या ऐसा क्यों आता है, क्योंकि इसमें फोर्थ हार्मोनिक प्रेजेंट नहीं रहता, इसमें फोर्थ हार्मोनिक प्रेजेंट नहीं रहता। ये वाला जो पाइप है इसमें से फोर्थ हार्मोनिक बाहर नहीं निकलता, इसमें से क्या निकलता है, फंडामेंटल निकलता है, मतलब फर्स्ट हार्मोनिक, सेकेंड नहीं निकलता, सेकेंड नहीं निकलता, फिर थर्ड निकलता है, इसमें से थर्ड निकलता है। तो ये पाइप में से क्या-क्या निकलता है, फर्स्ट हार्मोनिक निकलता है मतलब फंडामेंटल निकलता है, सेकेंड इसमें से नहीं निकलता, इसमें से थर्ड निकलता है। फंडामेंटल का थ्री टाइम्स फ्रीक्वेंसी इसमें से निकलता है, लेकिन फंडामेंटल का टू टाइम्स फ्रीक्वेंसी इसमें से नहीं निकलता। फंडामेंटल का फोर टाइम्स इस पाइप से बाहर नहीं आता, लेकिन फंडामेंटल का फाइव टाइम्स इस पाइप से बाहर आता है। फंडामेंटल का सिक्स टाइम्स इस पाइप से बाहर नहीं आता, ये पाइप प्रोड्यूस नहीं करता। फंडामेंटल का सिक्स टाइम्स ये पाइप प्रोड्यूस नहीं करता, लेकिन फंडामेंटल का सेवन टाइम्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। लेकिन फिर भी पूछा है इस क्वेश्चन में, फिर भी पूछा है फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो। इस क्वेश्चन में फिर भी क्या पूछा है, फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो। तो फोर्थ हार्मोनिक मतलब क्या रहता है, फंडामेंटल का फोर टाइम्स। फोर्थ हार्मोनिक मतलब फंडामेंटल का फोर टाइम्स। तो फंडामेंटल क्या है, जब P जीरो है वो फंडामेंटल है। देखो अभी ध्यान से, हमको क्या बोला है, फाइंड आउट फोर्थ हार्मोनिक।
हमको बोला है फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो। तो फोर्थ हार्मोनिक मतलब क्या रहता है? फंडामेंटल का फोर टाइम्स। तो फंडामेंटल मतलब क्या? पी कितना पुट करने का? जीरो। पी जीरो पुट किया तो ये कितना होता है? वन बाय फोर एल, मतलब V by four L. V by four L है फंडामेंटल है, V by four L है फंडामेंटल, इसका कितना टाइम्स करने का? फोर टाइम्स। तो फोर्थ हार्मोनिक कितना आता है? फोर्थ हार्मोनिक कितना आता है? ऐसा भी याद रखा तो चलता है, फोर इंटू फंडा, ऐसा भी किया तो चलता है ना, वैसे ही बताता हूँ। ये छोड़ो, ये थोड़ा तुमको कंफ्यूजन हो सकता है, एक जैसा ही बताता हूँ। तो फोर्थ हार्मोनिक बोला है तो क्या करने का? फोर इंटू फंडा। यहां पर भी चलता है, यहां पर भी चलता है ये फॉर्मूला, यहां पर भी चलता है। ये क्लियर अभी ये थोड़ा इजी करके देता हूं। फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करो बोला तो क्या करने का? फोर इंटू फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। ये वाला क्लियर। फंडामेंटल इधर प्रोड्यूस होता है तो फंडामेंटल इधर होता है क्या? फंडामेंटल तो इधर भी प्रोड्यूस होता है, फंडामेंटल तो इधर भी प्रोड्यूस होता है। फंडामेंटल तीनों केसेस में प्रोड्यूस होता ही है। फंडामेंटल का टू टाइम्स प्रोड्यूस होता है क्या इधर? होता है। फंडामेंटल का थ्री टाइम्स भी प्रोड्यूस होता है, four times, five times, six times, seven times, सब फंडामेंटल का हर एक मल्टीपल यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। इस स्ट्रिंग में से कौन कौन सा फ्रीक्वेंसी बाहर निकलता है? स्ट्रिंग में से कौन कौन सा फ्रीक्वेंसी बाहर निकलता है? हर एक फंडामेंटल एंड उसके सब मल्टीपल्स, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पांच गुना, सब उसमें से बाहर निकलता है। ओपन पाइप के लिए भी सेम, फंडामेंटल निकलता है, उसका टू टाइम्स निकलता है, थ्री टाइम्स निकलता है बाहर, फोर टाइम्स, सिक्स टाइम्स सब निकलता है। लेकिन इसमें कैसा है, फंडामेंटल निकलता है, उसका टू टाइम्स इसमें से बाहर नहीं आता, थ्री टाइम्स बाहर आता है, फोर टाइम्स नहीं आता, फाइव टाइम्स आता है, सिक्स टाइम्स नहीं आता, सेवन टाइम्स आता है। ठीक है, समझता है? ओके, चलो। तो कभी-कभी ऐसा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ओवरटोन्स की जो फ्रीक्वेंसीज है उनका रेशो क्या है, ओवरटोन्स की जो भी फ्रीक्वेंसीज है उनका रेशो क्या है। तो ओवरटोन्स मतलब जो भी प्रेजेंट है वो, तो ये सब लोग यहाँ पे प्रेजेंट है, तो ओवरटोन्स की फ्रीक्वेंसी का रेशो यहाँ पर कितना आता है, one S two, two S two, three S two, four S two, five S two, six. Overtones की फ्रीक्वेंसी का रेशियो यहाँ पर भी कितना, one S two, two S two, three S two, four, और यहाँ पर कितना, one S two, three S two, five S two, seven. Present कौन कौन सा है, one S two, three S two, five S two, seven.
यहाँ पे क्या बोलते हैं? All harmonics are present as overtones. सब हार्मोनिक्स मतलब सब मल्टीपल्स। यहाँ पे क्या बोलते हैं? All harmonics are present as overtones, मतलब सब मल्टीपल्स, फंडामेंटल के सब मल्टीपल्स इसमें से निकलते हैं। निकलते हैं मतलब उनको ओवरटोन बोलते हैं। जो भी फ्रीक्वेंसी निकलता है उसको ओवरटोन बोलते हैं। तो इधर क्या सेंटेंस बोलते हैं? All harmonics are present, all harmonics are present as overtone. सब हार्मोनिक्स प्रेजेंट है। यहाँ पर भी सब हार्मोनिक्स प्रेजेंट है मतलब इसमें से निकलते हैं। लेकिन यहाँ पर सब हार्मोनिक्स प्रेजेंट है क्या नहीं? Only odd harmonics are present. Odd 1 3 5, fundamental उसका 3 टाइम्स, उसका 5 टाइम्स, उसका 7 टाइम्स इसमें से निकलता है। तो इधर क्या बोलते हैं? Only odd harmonics are present. Clear? Only odd harmonics are present. चलो इसका एक स्क्रीनशॉट मारो, आगे बोलता हूं क्या क्या है। हो गया? चलो अब इसके बाद क्या करना है? हो गया? चलो तो वापस एक बार मैं रिवाइज करता हूं। देखो फंडामेंटल मतलब क्या, हर एक का फंडामेंटल चाहिए तो पी जीरो पुट करो। थर्ड ओवरटोन चाहिए, फोर्थ ओवरटोन चाहिए, जो भी ओवरटोन चाहिए। अगर सेकंड ओवरटोन चाहिए तो पी दो पुट करो, फिफ्थ ओवरटोन चाहिए तो पी कितना पुट करो, 5 पुट करो। पी मतलब ओवरटोन का नंबर है, पी मतलब हर जगह पे ओवरटोन का नंबर है। फंडामेंटल चाहिए तो कौन सा ओवरटोन है उसको जीरो ओवरटोन बोल सकते हैं, लेकिन फिजिक्स में नहीं बोलते, हम लोग बोल सकते हैं। तो जीरो ओवरटोन मतलब फंडामेंटल, जो ओवरटोन चाहिए वो पुट करो। हार्मोनिक दिया है, फोर्थ हार्मोनिक चाहिए तो 4 इंटू फंडामेंटल, सिक्स्थ हार्मोनिक चाहिए तो 6 इंटू फंडामेंटल, ठीक है। सेवेंथ हार्मोनिक चाहिए तो 7 इंटू फंडामेंटल, ओके, ठीक है। तो इसमें देखो, इसमें वाइब्रेशन का फर्स्ट मोड कैसा रहता है, वाइब्रेशन के एक दो मोड्स दिखाता हूं मैं। यहाँ पे रिजिड सपोर्ट, यहाँ पे रिजिड सपोर्ट, तो मतलब क्या रहता है, यहाँ पर नोड रहता है, यहाँ पर भी नोड और बीच में एंटी नोड होता है।
यहाँ पर नोड रहता है, यहाँ पर नोड रहता है और बीच में क्या रहता है, एंटी नोड रहता है। तो ये वाला रहता है इसका fundamental mode, first mode of vibration. तो फर्स्ट मोड का फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मतलब पी कितना पुट करने का, जीरो। तो क्या फॉर्मूला आता है, one upon two L root T by M. Second mode मतलब क्या होता है, सेकेंड मोड मतलब स्ट्रिंग दो लूप्स प्रोड्यूस करती है। सेकेंड मोड मतलब स्ट्रिंग क्या करती है, दो लूप्स, यहाँ पे ऐसा पर ऐसा ऐसा होता है। ये समझता है ना, स्टेशनरी वेव्स प्रोड्यूस कैसे होता है, ये इधर स्ट्रिंग ऐसा, तो ये ऊपर ये नीचे, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा होता है। स्ट्रिंग ये वाला पार्ट ऊपर है, ये वाला स्ट्रिंग का पार्ट नीचे, फिर ये ऊपर जाता है ये नीचे, ऐसा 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 होता है। यहाँ पे अगर फ्रीक्वेंसी चाहिए तो ये कौन सा ओवरटोन है, ये कौन सा ओवरटोन है, फंडामेंटल के बाद जो भी होता है प्रोड्यूस वो रहता है फर्स्ट ओवरटोन। फंडामेंटल के बाद जो भी प्रोड्यूस होता है वो रहता है फर्स्ट ओवरटोन। तो फर्स्ट ओवरटोन मतलब पी का वैल्यू वन डालो तो वन प्लस वन कितना, two upon two L root T by M, ठीक है। उसके बाद कितना होता है, उसके बाद तीन लूप्स, यहाँ पे दो लूप्स हुआ है, फिर तीन लूप्स, वन टू थ्री, तो वो वाला फ्रीक्वेंसी कितना आता है, थ्री अपॉन टू एल। इधर फंडा ओवरटोन वन, ये ओवरटोन यहाँ पे तीन लूप्स मतलब इधर ड्रॉ करता हूं, वन टू थ्री, ऐसा तीन लूप्स। तो तीन लूप्स मतलब क्या रहता है, फर्स्ट मोड फंडामेंटल, ये है फर्स्ट ओवरटोन, ये है सेकेंड ओवरटोन। यहाँ पे टू डालो तो टू प्लस वन थ्री बनता है, three upon two L root T by M, root T by M, ठीक है, three upon two L root T by M. ये तो क्या बोलना था अभी मुझको, हाँ ये देखो, तो कभी-कभी क्या बोलते हैं, वायर हैज फोर लूप्स, या फिर बोलते हैं wire has two loops, then find out its frequency. क्या बोलते हैं, wire has four loops then find out its frequency. If wire has eight loops तो उसका फ्रीक्वेंसी क्या रहेगा, तो उसका फ्रीक्वेंसी ऐसा रहता है। ये तो अपना स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, something upon two L into root T by M, something upon two L into root T by M. तो नंबर ऑफ लूप्स अगर दिया है, नंबर ऑफ लूप्स अगर दिया है, आठ लूप है, वायर में एट लूप्स है, तो यहाँ पे पुट करने का एट।
यहाँ पे पुट करने का एट। देखो वो भी दिखाता हूं मैं, एक लूप है ऊपर वन आता है, दो लूप से ऊपर दो आता है, तीन लूप्स हो गया तो ऊपर तीन आता है। तो अगर एट लूप्स है तो ऊपर कितना आएगा, एट आता है। क्लियर इतना? चलो, तो आठ लूप है वायर में, ऐसा वन टू थ्री फोर ऐसा आठ लूप हो गया है और वाइब्रेट कर रहा है, उसका फ्रीक्वेंसी निकालो बोला है, तो ऊपर कितना रखने का, एट। ठीक है, ये रहता है number of loops. P plus one क्या रहता है, नंबर ऑफ लूप्स, ये रहता है नंबर ऑफ लूप्स। ठीक है, चलो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो एक। ठीक है, चलो अभी क्या करो, स्ट्रिंग का जितना भी मैंने ओनली स्ट्रिंग का, ओनली स्ट्रिंग का जितना भी मैंने अभी लिख के दिया है, स्क्रीनशॉट्स तुम लोगों ने लिया है, उतना एक बार अभी रीड करो, दो मिनट्स ब्रेक लो, उसमें रीड करो, मैं इधर ही हूं। स्ट्रिंग का एक बार रीड करो, मैं वापस रिवाइज करता हूं, इधर ही रट्टा करवा के लेता हूं तुम्हारा। ठीक है, चलो रीड करो फटाफट, ओनली स्ट्रिंग रीड करो। चलो हो गया।
रीड करके होने के बाद कमेंट करो, मैं चालू करता हूँ। बोलो अभिषेक, क्या हैंड क्या रेज किया है? कुछ डाउट है क्या? अनम्यूट करूँ क्या? फोर्थ हार्मोनिक अगर फाइंड आउट करना है तो p plus one को फोर पुट करो, सही है, ऐसा ही बोलना चाह रहे हैं ना अभिषेक? अगर फोर्थ हार्मोनिक फाइंड आउट करना है तुम लोगों को तो p plus one को फोर पुट करो, ऐसा भी चलता है। क्लियर? फंडामेंटल क्या रहता है? ये रहता है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। जब p का वैल्यू जीरो होता है वो वाला रहता है फंडामेंटल। तो फंडामेंटल कितना आता है? वन अपॉइंट टू एल ये। तो इसको फोर टाइम से मल्टीप्लाई किया तो ये बनता है फोर्थ हार्मोनिक। इसको फोर टाइम से मल्टीप्लाई किया तो ये बनता है फोर्थ हार्मोनिक। इसके जगह पे और क्या कर सकता हूं, p plus one को ही मैं फोर लिख सकता हूं। P plus one को भी फोर लिखा तो वो, तो भी वो होता है फोर्थ हार्मोनिक। तो देखो दोनों सेम ही आता है। P plus one के जगह पे फोर रखो या फिर फंडामेंटल का फोर टाइम्स। फंडामेंटल मतलब P कितना, जीरो पुट करने का। ओके ठीक है, चलो देखो अभी मैं वापस एक बार रिवाइज करता हूं स्ट्रिंग का, पूरा इधर ही याद रहता है तुमको, घर पे पढ़ने का भी जरूरत नहीं है। देखो एकदम इजी चैप्टर है, कुछ इसमें डिफिकल्टी नहीं है। देखो रिपीट करता हूं, देखो अभी इसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला ये वाला है, तो ये तो रटना ही पड़ेगा, इसको कोई ऑप्शन नहीं है, ये रटना ही पड़ेगा। ये वेलोसिटी रहता है वेव का ऑन द स्ट्रिंग, एम रहता है mass per unit length. Mass per unit length को हम लोग area of the wire, area इधर वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया, अगर ऐसा वायर है तो इधर वाला, ये पेन है वायर तो इधर वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया।